एक सज्जन ने मजाक उड़ाते हुए कहा, सर राजे महाराजे, मुगल बादशाहों व प्राचीन काल के सम्राटों के कहानी किस्से तो सुनाए जाते हैं, लेकिन उन कहानियों में उनके नहाने धोने या उनके शौचालयों का जिक्र कभी नहीं हुआ। मोहन जोदाड़ो के बारे में पढ़ने के दौरान स्नानग्रहों के बारे में पढ़ा था, शौचालयों के बारे में जानने को भी मिला। मैं यह जानकर आश्चर्यचकित हुआ कि आज का फ्लैश सिस्टम सिंधु घाटी की सभ्यता की देन है। मल फ्लश कर उसे नालियों के द्वारा बहाने में वैज्ञानिक प्रक्रिया अपनाई गई थी। सामूहिक शौचालय भी मिले जहां अनेकों लोग एक साथ शौच कर सकते थे। ऐसे सामूहिक शौचालयों का निर्माण शायद युद्ध में सिपाहियों के लिए बनवाया जाता होगा। सिंधु घाटी की खुदाई के दौरान फ्लश टॉयलेट और नॉन फ्लश टॉयलेट दोनों प्राप्त हुए। नालियों का जाल भी बिछा मिला जो कचरे को बाहर करने में काम आता था। पाँच हजार साल पहले खुदाई में एक ड्राई टॉयलेट मिला है, जो दिखने में वेस्टर्न टॉयलेट जैसा ही था। दिल्ली में सुलभ शौचालय का संग्रहालय बनाया गया है, जहां राजा महाराजाओं के समय के सिंहासन की तरह दिखने वाले टॉयलेट और हड़प्पा सभ्यता के दौरान मोहनजोदड़ो में इस्तेमाल होने वाले टॉयलेट सीट व विभिन्न तरह के प्राचीन शौचालय रखे गए हैं। भारत में हड़प्पा सभ्यता के अवशेषों में अहमदाबाद के लोथल नामक स्थान पर शौचालय मिले हैं। वर्ष 2500 ईसा पूर्व में लोगों के पास प्रत्येक घर में जलजनित शौचालय थे, जो जली हुई मिट्टी की ईंटों से ढकी नालियों से जुड़े थे। संचालन और रखरखाव की सुविधा के लिए इसमें मेन होल कवर, कक्ष आदि थे। यह सैनिटरी इंजीनियरिंग का बेहतरीन रूप था। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के साथ ही सैनिटरी इंजीनियरिंग का विज्ञान भारत से क्यों गायब हो गया, खोज का विषय है। इसके पीछे कोई वैज्ञानिक कारण अवश्य होगा। तब से भारत में खुले में शौच अनियंत्रित हो गया, जो आज भी जारी है।